डाउ तो डेफिनेटली आज मूड में नहीं दिख रहा है। 200 पॉइंट नीचे आपको डाउ फ्यूचर्स है, नास्डैक फ्यूचर्स में भी करीब एक परसेंट की आपको गिरावट आती हुई दिख रही है। तो अमेरिकी फ्यूचर्स आज कमजोर हैं, कल की गिरावट के बाद आज भी थोड़े वीक हैं। यूरोप कल आधा परसेंट ऊपर था, उसके मुकाबले आज थोड़ा गिर रहा है। जर्मनी एक परसेंट नीचे है, फ्रांस और यूके में भी आपको सुस्ती बनती हुई दिख रही है। एशिया ठीक था, हांगकांग इनफैक्ट पॉजिटिव ही क्लोज हुआ, बट एशिया भी थोड़ा सुस्ती बंद हुआ है, हालांकि उतना खराब नहीं था। तो उस हिसाब से देखें हमारे बाजार अमेरिकी फ्यूचर्स के ज्यादा ट्रेंड में इस समय दिख रहे हैं। क्या करना है सर?
कुछ नहीं,
कुछ नहीं, जाने दें,
शिकारी बन जाओ,
हाँ इंतजार करो, हाँ हाँ
गात लगा के बैठे रहो, अपनी रेंज में आएगा तो लेना है, रेंज में आएगा तो देना है, बाकी कुछ नहीं करना, टाइम पास जरूरी तो है नहीं।
हम्म
सत्रह छः सौ पचास, सत्रह सात सौ पच्चीस यहाँ पे आएगा तो लेंगे वापस, नहीं आएगा तो कोई बात नहीं।
हम्म ओके,
उस समय जब शो शुरू किया था यहीं पे था, मिला आपको नीचे में, आज का लो दी एग्जैक्टली वहीं पर जब सात सौ ग्यारह का उस रेंज में आया, लेना है वापस।
सात सौ ग्यारह,
सात सौ पच्चीस के नीचे जब भी आएगा लेना है, क्लियर है।
ओके क्लियर है।
आठ सौ मेक और ब्रेक लेवल है, आठ सौ के पुट पर, सत्रह आठ सौ के पुट पर पचास लाख शेयर है, सत्रह आठ सौ के कॉल पर उनसाठ लाख शेयर है, जिसमें से चौवालीस लाख शेयर आज ही जुड़े हैं। तीन बजे तक, तीन या तीन बजकर पांच मिनट तक सत्रह आठ सौ पार करके टिकना जरूरी है। अगर टिके तो हम सत्रह नौ सौ तक की यात्रा फिर से कर सकते हैं और क्लोजिंग सत्रह आठ सौ के ऊपर दे सकते हैं। और सत्रह आठ सौ के ऊपर अगर आज बंद होते हैं तो समझना भी मत कि आज बाजार गिरा है, रनिंग करेक्शन आया चला गया जो भी है, और फ्रेश गिरना होगा तो मंडे को गिरेंगे, आज नहीं गिरेंगे, क्योंकि सत्रह आठ सौ आज आपको क्लोजिंग बेसिस पे होल्ड करना जरूरी है।
हम्म आज नहीं गिरेंगे,
और अगर सत्रह आठ सौ के नीचे आज बंद होता है तो जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स है जिन्होंने आज कल के लिए पोजीशन बनाई है वो थैंक यू वेरी मच करके जाइएगा। लॉन्ग पोजीशन की मैं बात कर रहा हूँ।
ठीक है,
सत्रह आठ सौ के नीचे आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाता है। डिसिप्लिन के तौर पर बिना है ना कल देखता हूँ, सोमवार को देखता हूँ, आज बाद में देखता हूँ, ये सब चक्कर में पड़ना मत और ईमानदारी से काट लेना, क्योंकि ये दो सौ डाउ नीचे, ये जो डाउ दो सौ नीचे, ये दो सौ का पाँच सौ भी नीचे हो सकता है और दो सौ का रिकवर होकर सौ ऊपर भी बंद हो सकता है, you never know.
you never know.
तो अपना डिसिप्लिन अपने साथ रखना है, अपने मार्केट का रखना है। सत्रह आठ सौ के नीचे बंद होगा तो काट लेना है।
हम्म
मेक और ब्रेक तीन बजे तक का लेवल भी तीन या तीन बज के पांच मिनट आप अपने हिसाब से समय देख लीजिएगा, सत्रह आठ सौ है। ऊपर टिके तो आप आराम से ऊपर जाने की कोशिश करेंगे और इनफैक्ट सत्रह आठ सौ आठ सौ पच्चीस आखिरी बाधा है दीप, इसके ऊपर निकल के तो सत्रह नौ सौ तक की यात्रा सेफ है, एकदम स्मूथ है। आठ सौ आठ सौ पच्चीस पे रुकना है। अब आइए बैंक निफ्टी, अच्छा सत्रह नौ सौ के ऊपर नहीं जाएंगे, ध्यान रखना, उसके ऊपर ना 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 नहीं, अब नहीं जाएंगे आज, आज आज मतलब मतलब आज, हाँ, क्योंकि सत्रह नौ सौ के कॉल्स पर एक करोड़ शेयर है, बड़ा ओपन इंटरेस्ट है, वहां आपको रुकना पड़ेगा।
सत्तर नौ सौ के ऊपर नहीं जाए, हाँ अच्छा, अब अब आज के लिए हो गया, हाँ हम्म ठीक है,
बैंक निफ्टी उनचालीस हजार मेक और ब्रेक लेवल है, उनचालीस हजार के पुट पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है पच्चीस लाख शेयरों का। क्लोजिंग बेसिस पे अगर उनचालीस हजार होल्ड करते हैं तो आप अपनी पोजीशन को फिर भी रख सकते हैं, लेकिन अगर उनचालीस हजार के नीचे आप बंद होते हैं तो फिर आपको तेजी की पोजीशन में बने रहने का कोई मतलब ही नहीं है।
हम्म
फिर आपको डेफिनेटली बैंक निफ्टी में अपनी तेजी की पोजीशन छोड़ के जाना चाहिए। जो दो डे ट्रेडर हैं उनके लिए तो स्टॉप लॉस दूर है, उनचालीस दो सौ पचास का है, उसके नीचे बंद होते तो भी आपको बैंक निफ्टी की लॉन्ग पोजीशन कम कर लेनी चाहिए। तो उनचालीस दो सौ पचास दूर है, अगर उसके नीचे बंद होते हैं तो थैंक यू कर लीजिए, और उनचालीस हजार के नीचे बंद होते हैं तो पोजिशनल ट्रेडर्स को भी कम करनी चाहिए। ये क्लियर है।
गॉट it, हम्म
उनचालीस हजार अगर समझो पार करके टिक गए ज्यादा से ज्यादा अपसाइड बैंक निफ्टी में आज उनचालीस दो सौ से उनचालीस तीन सौ की रेंज की, उसके ऊपर की नहीं। तो मुझे नहीं लगता कि उनचालीस दो सौ पचास तीन सौ के ऊपर आप बंद हो गए। और अगर आखिरी एक घंटे में उनचालीस दो सौ से तीन सौ की रेंज में बैंक निफ्टी आता है, वहां आपको लॉन्ग पोजिशन कम कर लेनी चाहिए, हल्की कर लेनी चाहिए, सिंपल है।
ठीक है।
ठीक है, क्लियर है।
हम्म।
मतलब दोनों में इंटरेस्टिंग चीज दिख रही थी। निफ्टी, निफ्टी आपको नीचे में लेने की चीज बता रहा है,
हम्म।
सत्रह छह सौ पचास, सत्रह सात सौ पच्चीस लेने की जगह बता रहा है।
हम्म।
बैंक निफ्टी ऊपर आपको उनचालीस दो सौ तीन सौ बेचने की जगह बता रहा है, बता रहा है जो है डेटा में, जहां क्लियर डेटा दिख रहा है।
ये फर्क है, बता रहे हैं। हम्म।
लेने का डेटा बैंक निफ्टी में थोड़ा नीचे का दिख रहा है दीप,
हम्म। और थोड़ा, हाँ।
अड़तीस सात सौ पचास, अड़तीस आठ सौ पचहत्तर आता है, और थोड़ा दूर है, तो इसलिए लेट्स सी क्या होता है।
अच्छा, हाँ, थोड़ी जोन में। हम्म।